Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो हम बात करेंगे अगले क्वेश्चन की, जो कि आपका शॉर्ट आंसर टाइप का क्वेश्चन है। Chemistry का पोर्शन हम यहाँ पर कंप्लीट कर रहे हैं। इससे पहले जितने भी आपके लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है, यूनिट एक से लेकर यूनिट आठ तक, सभी को हमने एक एक करके डिस्कस कर लिया है, ठीक है। यूनिट वन टू एट जितने भी आपके लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है सभी को हमने एक एक करके डिस्कस कर लिया है, क्योंकि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपने नहीं देखा है तो उनको आप देख लीजिए, ठीक है। आज हम बात करेंगे अपने शॉर्ट आंसर क्वेश्चन की, ठीक है, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन की, जो कि आपका सेवन्थ क्वेश्चन है। इसमें भी हमने वन टू सिक्स क्वेश्चन को डिस्कस कर लिया। आज हम डिस्कस करेंगे, आज हम जानेंगे अगला क्वेश्चन जो कि आपका सेवन्थ है, क्या पूछ रहा है इसके बारे में हम जानेंगे, ठीक है। कह रहा है लोब्री डी लोब्री डी ब्राइनवान एकेन्स्टाइन पुनर्विन्यास पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखी। ये जो आपका है लोब्री डी ब्राइनवान एकेन्स्टाइन, इसको बताना है कि ये आपका होता क्या है। लोब्री डी ब्राइनवान एकेन्स्टाइन, इस पर हमने क्या करना है, एक टिप्पणी लिखना है, इसके बारे में थोड़ा सा लिखना है, ठीक है, इसको बताना है। तो बस यही हो जाएगा आपका शॉर्ट नोट या शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन। कह रहा है जब मोनोसैकेराइड को तनु कास्टिक सोडा, जो कि आपका क्या होता है, क्षार होता है NaOH, अथवा और क्या होगा, कार्बनिक क्षारकों जैसे आपका पिरिडीन हो गया, के साथ हल्का गर्म किया जाता है। किसको, मोनोसैकेराइड को, ठीक है, किसको, जब मोनोसैकेराइड को, एक क्या होगा आपका कास्टिक सोडा जैसे आपका क्षार NaOH हो गया, दूसरा आपका कार्बनिक योग क्षारक जैसे आपका पिरिडीन, पिरिडीन क्या है आपका कार्बनिक बेस है, क्या है, कार्बनिक बेस के साथ हल्का गर्म करते हैं तो क्या होता है, जब उनमें एक विशेष प्रकार का आणविक पुनर्विन्यास होता है, हल्का गर्म करते हैं तो उनमें क्या होगा, एक विशेष प्रकार का आणविक पुनर्विन्यास होता है, यानी कि अणुओं का पुनर्विन्यास होता है, उनमें क्या हो जाता है आपका कॉन्फ़िगरेशन उनका जो है चेंज हो जाता है और समावयवी एल्डोज और कीटोज शर्करा का मिश्रण बनता है। क्या बनेगा, समावयवी एल्डोज और कीटोज शर्करा का जो है आपको यहाँ पर एक मिक्सचर मिल जाएगा। ध्यान रखना किसका, कीटोज और एल्डोज शर्करा का, ये है क्या एक दूसरे के समावयवी हैं, ठीक है, क्या है समावयवी, यानी कि इनका जो है मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है और आपका स्ट्रक्चरल फार्मूला कैसा है, डिफरेंट है, समावयवी, ठीक है। एल्डोज और कीटोज शर्करा का मिश्रण मिलता है। समावयवी की अगर हम यहाँ पर बात करें तो समावयवी क्या होता है आपका मॉलिक्यूलर फार्मूला जो है वो कैसा रहता है आपका, सेम रहता है, ठीक है, और स्ट्रक्चरल फार्मूला कैसा होता है आपका, डिफरेंट होता है, ठीक है, दोनों एक दूसरे से डिफरेंट अरेंजमेंट में होंगे, लेकिन मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या होगा, सेम होगा, ठीक है।
कह रहा उदाहरण के लिए डी ग्लूकोज को NaOH के तनु विलयन के साथ में गर्म किए जाने पर आपका डी मैनोज क्या होता है? जब हम डी ग्लूकोज को NaOH के साथ में गर्म करते हैं, किसके साथ में? NaOH के साथ में जब आप डी ग्लूकोज को गर्म करोगे तो कह रहा है डी मैनोज, क्या डी मैनोज और डी फ्रक्टोज का एक मिश्रण प्राप्त होता है। कब? जब आपने डी ग्लूकोज को गर्म करा, किसके साथ में? NaOH के साथ में। तो मिला क्या? एक तो आपको डी फ्रक्टोज मिल गया, दूसरा क्या मिला आपको? डी मैनोज मिल गया। ठीक है, ये दोनों चीजों का जो है एक मिश्रण आपको मिल जाएगा। इस अभिक्रिया को लोब्री डी ब्राइनवान कहते हैं। क्या कहते हैं? लोब्री डी ब्राइनवान के नाम से जानते हैं। ठीक है, एकेन्स्टाइन पुनर्विन्यास कहते हैं। लोब्री डी ब्राइनवान पुनर्विन एकेन्स्टाइन पुनर्विन्यास के नाम से इस क्रिया को जानते हैं। देखते हैं क्रिया किस तरह से होती है आपकी। ग्लूकोज ने, ग्लूकोज से हमको क्या बनाना है? डी ग्लूकोज से आपका डी मैनोज और आपका डी फ्रक्टोज का फॉर्मेशन हो जाएगा। कब? जब डी ग्लूकोज को किसके साथ में गर्म करनी है? क्षार। ठीक है, क्या होगा आपका? कास्टिक सोडा यानी कि NaOH, जो आपका एक क्षार है, क्या एक प्रकार का क्षार है, इसके साथ में जब आप इसको गर्म कर दोगे डी ग्लूकोज को तो क्या मिलेगा? एक आपको मैनोज मिल जाएगा, दूसरा क्या होगा आपको डी फ्रक्टोज। मैनोज और डी फ्रक्टोज में अंतर क्या है? यहाँ देखो ग्लूकोज है, सबसे ऊपर क्या लगा हुआ है आपका CHO, इसमें भी आपका CHO लगा हुआ है। कार्बन नंबर दो पे आपका OH किधर लगा हुआ है? राइट हैंड साइड। OH कहाँ लगा हुआ है आपका? राइट हैंड साइड। लेकिन इसमें कार्बन नंबर दो पे OH आपका कहाँ लगा हुआ है? लेफ्ट हैंड साइड। ठीक है, केवल आपका यही अंतर है डी ग्लूकोज और डी मैनोज में। कितना अंतर है भाई डी ग्लूकोज और डी मैनोज में? डी ग्लूकोज में आपका कार्बन नंबर दो पर जो OH ग्रुप लगा होता है वो आपका राइट हैंड साइड पे लगा होता है, जबकि डी मैनोज में आपका जो दो नंबर कार्बन पे OH लगा होता है वो आपका कहाँ लगा होता है? लेफ्ट हैंड साइड पे। ठीक है, कहाँ लगा होता है? लेफ्ट हैंड साइड पे। बस इतना ही अंतर है डी ग्लूकोज और डी मैनोज में। डी फ्रक्टोज की अगर हम बात करें तो इसमें कैसे पता चलेगा आपको कि ये डी फ्रक्टोज है? कार्बन नंबर वन पे आपका क्या लगा रहेगा? आप CH2OH, क्या लगा रहेगा? CH2OH। दूसरे कार्बन पे आपको क्या मिल जाएगा? कीटो ग्रुप मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा? कीटो ग्रुप। ठीक है, ये याद रखना है। क्या होगा आपका? एक कीटो ग्रुप होगा, बाकी आपका जो नीचे वाला पूरा पोर्शन है वो कैसा होगा आपका? सेम होगा अल्फा डी ग्लूकोज और मैनोज की तरह। ठीक है, और डी ग्लूकोज और डी मैनोज की तरह। तो बस केवल इतना ही अंतर है इन दोनों में। आपको संरचनाओं में अंतर याद रखना है, कहाँ पर क्या अंतर है, कहाँ पर OH चेंज हो रहा है और कहाँ पर आपका कीटो ग्रुप लगा हुआ है। ठीक है, दूसरे कार्बन पर कीटो ग्रुप जो है आपका लगा हुआ है। तो इस तरह से alpha D alpha ओ सॉरी डी ग्लूकोज आपका कहाँ क्या बना देता है? डी मैनोज और आपका डी फ्रक्टोज बना देता है, ठीक है। किसके साथ अपक्रिया करके? NaOH के साथ में। कह रहा है डी मैनोज और डी फ्रक्टोज भी तनु NaOH विलयन के साथ ऐसा ही मिश्रण बनाते हैं। कौन? जो अब हमें मिला है डी मैनोज और हमें क्या मिला है? डी फ्रक्टोज, ठीक है। ये दोनों क्या करते हैं? ये दोनों भी NaOH के साथ, NaOH विलयन के साथ में ऐसा ही मिश्रण बनाते हैं, कैसा? जैसा अभी बना है, ठीक है। इसको अगर लोगे तो ये क्या बना देगा? ग्लूकोज और डी फ्रक्टोज। उसको लोगे तो क्या बना देगा? मैनोज और डी ग्लूकोज, ठीक है। तो ये भी क्या करते हैं? ये भी NaOH विलयन के साथ में यही गुण प्रदर्शित करते हैं जो कि आपका डी ग्लूकोज दिखा रहा है। कह रहा है कि डी ग्लूकोज और मैनोज क्या है आपके? एपीमर हैं। क्या है? ये दोनों आपके एपीमर हैं। बे एल्डोज जिनमें आपका अल्फा कार्बन पर भिन्न विन्यास होता है, एपीमर कहलाते हैं, ठीक है। अल्फा कार्बन पर, अल्फा कार्बन आपका कोई वो कार्बन जिसके पड़ोस वाले कार्बन पर आपका कोई क्रियात्मक ग्रुप लगा है या फंक्शनल ग्रुप लगा है, उसके पड़ोस वाले कार्बन को अल्फा कार्बन कहते हैं। क्या कहते हैं? पड़ोस वाले कार्बन को अल्फा कार्बन कहते हैं, ठीक है। जैसे मान लो सी एच थ्री और सी एच टू, इस पे लगा दो आप ओ एच, तो इस वाले कार्बन के लगा पास वाला कार्बन, ये इस पे क्या लग गया आपका फंक्शनल ग्रुप लग गया, तो ये कार्बन अल्फा और ये कार्बन अल्फा, ठीक है। फंक्शनल ग्रुप जिस कार्बन पे लगा होता है वो कार्बन जिस कार्बन से जुड़ा होता है, ठीक है, वही क्या कहलाता है आपका अल्फा कार्बन कहलाता है, ठीक है। क्या कहलाता है? अल्फा कार्बन कहलाता है। तो ये हो गई आपकी जो है लोब्री डी ब्राइनवान, क्या है? लोब्री डी ब्राइनवान एकेन्स्टाइन पुनर्विन्यास। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। Thanks for watching and share the video.